नमस्कार आज मैं फिर आपके सामने अपराद की एक और घटना लेकर आया हूँ आज के अपराद की घटना बिहार राज जिसे है जिला है मुजफ़र को थाना है सरया और तारीक थी 19 जून 2023 यानि बहुत पुराना नहीं है अच्छा इसके पहले कि मैं आपराद आज के अपराद के बारे में शुरू करूँ मेरी कंजप्टिव आइटिस के बारे में बहुत से लोगों ने कल भी और परसों भी टिपणी की थी और पूछा था मैं बड़ी मुश्किल से ऐसी प्लॉक्स की ड्रॉप्स डाल कर और कुछ एंटिवाइटिक जो डॉटसा में दी है इसको खाने के बाद ही आपके समख्च आता हूँ इसलिए भी कि दिन भर घर में बैठे बैठे या लेटे लेटे ऊच जाता हूँ बाहर कताई नहीं निकलता बाहर किसी से कॉंटेक्ट में नहीं रहता कि किसी और को हो जाए क्योंकि अभी ये इंफेक्शियस स्टेज में है आँख की जो लालिमा है वो तो कतम हुई है लेकिन अभी भी पेन बना हुआ है फिर डॉक्टर्स का ये कहना है कि वैसे तो तीन दिन में शायद एक्दम ठीक हो जाता है लेकिन ये इस ट्रेन जो इस समय चल ला है ये पांच छे दिन लेता है बिल्कु ठीक होने में जब इसकी इंफेक्शियस नेचर इसका खतम हो जाता है मैं नहीं चाहता कि मेरी वज़े से किसी दूसरे को ये इंफेक्शन हो और वो परेशान हो बेरहाल स्वस्थ हूं बिल्कु ठीक हूं आखों की दिक्कत है आपके सामने में बस यह है कि जो कुछ लिखा रहता है उसको पढ़ने में अभी भी थोड़ी सी दिक्कत होती है स्टेट हाइवे पर सबेरे सबेरे साथ आठ बज़े एक युवक की छत दिशत लाश मिली चेहरे की हड़ियां तूटी हुई थी हाथ और पैर की हड़ियों को तोड़ा गया था कोशिश सायद ये की गई थी कि देखने में ऐसा लगे कि एकसिडेंट में इसकी मृत्य हुई है लेकिन पब्लिक काफी कठा हो गई उसी थाना छेत्र का रहने वाला व्यक्ति था पुलिस पर इस बात का दबाव डाला गया कि साफ लगता है कि इसकी मार पीट कर हत्या की गई ये करता ही एकसिडेंट का प्रकरण नहीं है और उसी दिन पुलिस थाने पर सरय थाने पर जाकर पढ़जिनों ने मार पीट कर हत्या करने संबंदिय अफायार दर्ज करा दी दरसन जैसे ही ये सूचना मिली सवेरे सवेरे के एक व्यक्ति की लाश पड़ी है गाउं के लोग उधर भागे और वहां पहुंसते ही उन्होंने उसकी पहचान करी उसको तस्दीक कर लिया मिर्तक का नाम मनोज कुमार था और वो वहीं पास के एक ठीक ठाक स्कूल का मेनेजर था संचालत था इसलिए स्टूडेंट्स और पेरेंट्स में पॉपुलर था लोगों को पहचानने में जरा सी भी दिक्कत नहीं हुई और जैसे ही पता लगा कि मेनेजर सहाब की हत्या हुई है और प्राइमा फेसी देखने से लगता है पीट पीट कर हत्या हुई है लिहाजा हंगामा हुआ सड़क जाम हुआ और पुलिस को तुरंट हत्या का मुकदमा लिखना पड़ा बेरहाल पुलिस ने जात शुरू की जो एसेसपी थे मुझफरपुर के या होंगे भी भी राकेश कुमार उन्होंने तुरंट स्ड़ी पियो कुमार चंदन को इस काम के लिए डिप्यूट किया गया और उनके नेत्रित्व में ही कई टीम ये बनाई गई हैं सबसे पहले CDR की एनालिसिस की गई CDR की एनालिसिस से बहुत ज़्यादा कुछ पता लगा नहीं फॉरंसिक टीम भी मौके पर आई डॉग स्कॉाइट भी मौके पर आया लेकिन कुछ चीज पता लगी नहीं बस पुलिस इस मिश्कर्ष पर जरूर पहुँची का इसकी हत्या इस स्थान पर इस स्टेट हाईवे पर नहीं हुई है बेरहाल पुलिस का जो सोचना था पुलिस का जो मानना था या पुलिस की जो पार्खी द्रिष्टी होती है वो बिलकुल सही थी कि वहां उसकी हत्या नहीं हुई थी बात्चीत से ये लगा सीडियार के एनलिसिस से ये लगा कि तीन चार महीने पहले यानि मार्च से पहले एक नंबर पर काफी बात इसकी हुआ करती थी लेकिन वो नंबर वर्तमान में बंद है उस नंबर की सीडियार निकाली गई जो बंद है तो मार्च अप्रिल के बाद मृतक से उसकी बहुत कम बात है लेकिन जून के महीने में कुछ नंबरों से उसकी बात्चीत जागा हुई है बैरहाल पुलिस ने एक एक करके जितने भी नंबर उसके बाद के थे उनका फिजिकल वेरिफिकेशन शुरू किया धीरे धीरे इस काम में देर होने लगए लगभग एक महीने बीट गए बैरहाल इन लोगों को उठाने में पूछने में और हत्या से उसकी कड़ी जोडने में काम्याबी पुलिस को मिल गई पुलिस का जो स्पेशलिस स्क्वार्ड होता है जो क्राइम ब्रांच की टीम होती है उसके हाथ एक व्यक्ति लगा जिसका नाम था रोशन रोशन पेशे से कंपाउंडर था उससे काफी बात उस नंबर से हुई थी जो मार्च के पहले मृतक से बहुत बात करता था रोशन थाने पल लाया गया उसकी आव भगत हुई जब वो बहुत ज़्यादा दाएं बाएं करने लगा तो पुलिस ने अपना सांस्क्रितिक कारेकरम भी शुरू किया बहुत देर तक रिजिस्ट नहीं कर सका रोशन और उसने ये पूरी कहानी या पूरी बात बता दी सबसे पहले उसने ये बताया कि इस घटना में उसके साथ और कौन-कौन थे रोशन कुमार वैशाली जी लेके करताहा थाना के कंचनपुर धनुशी का रहने वाला था सर्वेश कुमार उसी गाउं का रहने वाला था पारू थाना छेत्र के कमल पुरा निवासी कृष्णा कुमार भी इस काम में शामिल पाया गया उसने ऐसा बताया एक एक करके सब एक दो दिम में पकड़कर आ गये उसने जो किस्सा बताया वो दिल दहला देने वाला है उसने ये बताया कि कृष्णा नाम की एक महिला जिसका पूरा नाम कृष्णा भारती था कृष्णा भारती उसी चेत्र की यानि सरेय अथाना चेत्र की जहां का मृतक था वहीं की रहने वाली थी कृष्णा भारती और मृतक मनोच कुमार में लगभग दो वर्षों से संबंध थे इसी बीच में इस संबंध का पता कृष्णा भारती के घर वालों को लग गया इसी साल 2023 में मार्च में घर वालों ने कृष्णा भारती की शादी कर दी दूर कर दी दूसरे राज्य में कर दी और कृष्णा भारती अपने ससुराल चली गई कुछ दिन तक तो सब कुछ सामाने रहा लेकिन कुछ दिन बाद कृष्णा भारती का नया नंबर पता करके मनोज उसको मैसेज करने लगा वो बार-बार रिक्विस्ट करती थी कि मैसेज मत करो घर में मेरे पती हैं, सास हैं, ससुर हैं लोगों के हाथ में मोबाइल पढ़ जाएगा तो गलत हो जाएगा, खराब हो जाएगा फिर कृष्णा ने उसके मैसेज का रिपलाई देना भी बंद कर दिया जब रिपलाई देना बंद हो गया आप जानते हैं अगला प्रोसेस इस इस तरह के संबंधों में कॉल करने का है सिंगिल मिस्ट कॉल फिर नहीं उठा तो डबल मिस्ट कॉल फिर नहीं उठा तो पूरी हंटी अब की बार कृष्णा ने उसका नंबर ब्लॉक कर दिया मनोज ने दूसरे मोबाइल से करना शुरू किया अब धीरे धीरे उसने कॉल करनी ही शुरू कर दी कभी उसे मौका मिला कॉल रिसीब करने का तो उसने कॉल रिसीब करके बताया कि प्लीज कृपा करके कॉल मत किया करो मैसेज मत किया करो तभी एक दिन उसने कहा कि जराफ फ़ला नंबर से एक वाटसेप गया है उसको देख लो दो साल की अंतरंगता थी कुछ परसनल फोटोग्राफ और वीडियोग्राफ जो आपती जनत थे वो उसने सैंपल के तौर पर भेजने शुरू किये फिर वो ताइम निकाल कर घर से बाहर जाकर या बाजार में जाकर या किसी दिश्दारी में जाकर वो उससे मिन्नतें करने लेगी कि ये सब डिलीट कर दो मत भेजो ऐसे मेरी जिन्दी की खराब हो जाएगी अब मैं शादी शुदा हूँ भूल जाओ मुझको इस तरह की बातें जो बहुत सामाने हैं जो जो लोग इस चक्कर में बड़े होंगे वो जानते होंगे कि वारतालाब का जो फॉर्मेट है वो सेट फॉर्मेट है पहले की कंडीशन में भी और बात की कंडीशन में भी हम इसलिए दावे से कहते हैं कि सेट फॉर्मेट है तोंकि अपने इतने लंबए कैरियर में शुरुआती दिनों में वाटसेप नहीं थे 2011-12 में जब मैं स्पी राइवरेली था तब पहली बार वाटसेप के बारे में सुना था और सहरन पूर पहुंचते पहुंचते काफी मैसेज वाटसेप पर ही आने लगे थे तो वो यही मिन्नत ने करती रही कि मत भेजो मत करो ऐसा करना ठीक नहीं है फिर एक एक करके इसने और आपति जनक वीडियो खास कर वीडियो कॉल पर जब न्यूड वारता हो रही होगी उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसने कर रखी थी उसने जब भेजा और यह कहा कि अगर तुम अब नहीं आई यहां मिलने मुझसे तो यह वाली वीडियो मैं तुमारे पती के नमबर पर भेज़ दोंगा मुझे बड़ी मुश्किल से तुमारे पती का नमबर मिला है तब कृष्णा ने बहाना निकाल कर अपने माई के जाने का फैसला किया घर से कहलवाया टेलिफोन कराया अपने पती को अपने सास को अपने ससुर को और फाइनली वो आ गई माई के आते ही उसने सबसे पहले मनोच से मिलने का फैसला किया वो वहां से फौरण भाग के उसे बताया कि मैं कहा पहुँच रही हूँ दोनों एक जगह बैठ के मिले कृष्णा ने मनोच के पैर पकड़ लियो कि मेरी जिंदगी मत बरबात करो अब मैं शादी शिदा हूँ पहली जैसी बात नहीं थी अब एक बार अगर शादी हमारी नहीं हो पाई माबाप ने मेरी कहीं और शादी कर दी हम बहुत ही हैपिली मैरीड लाइफ बिता रहे हैं कृपा करके उसको खराब मत करो अभी नई नई बात है बात बिगड़ते देर नहीं लगेगी और फिर वो ये भी मिन्नत करने लगी कि मेरे सामने ही ये सारे वीडियोज फोटोग्राफ और चैट के स्क्रीन शाट्स ये सब डिलीट कर दो लेकिन उसने साफ मना कर दिया उसने कहा अगर मैंने तुम्हारी बात मान के पहले डिलीट कर दिये होते तो तुम कभी मिलने ना आती और मैं डिलीट कर दूंगा तो फिर तुम कभी मिलने नहीं आओगी इसलिए मैं डिलीट नहीं कर सकता और नहीं करूंगा फिर उसने कहा लेकिन दो क्राव में जोर करो एक कि तुम कभी कॉल नहीं करोगे क्योंकि कॉल आते ही मैं बहुत आसखज हो जाती है और मेरी इस मन हिस्तिती को मेरे घरवाले रीड करते हैं मैंने चाहता कि कल को मजबूरी में या किसी वज़े से मेरा फोन लेने के बाद उन्हें इस बात की शंका हो जाए कि शादी के पहले का कोई सम्मन्द अभी भी कंटेन्यू कर रहा है दूसरा उसने कहा कि कोई वाटसेप पर मैसेज मत वेजा करो मैं दो नमबर तुम्हारे ब्लॉक कर चुकी हूँ और तुम अलग-अलग नमबरों से फोन करोगे ये बात ठीक नहीं है लेकिन मनोज ने इसको भी मानने से इंकार पर दिया तब वहाँ से आने पर कृष्णा ने रौशन को अपने घर बुलाया और रौशन से कहा कि हमें हर हाल में मनोज की हत्या करानी है उसे रास्ते से हटाना है वरना मेरा जीवन बरबात हो जाएगा चुकि रौशन को कृष्णा पहले से जानती थी कमपाउंडर था और दबंग प्रवितिका था दबंग लोग जो लोगों की मदद भी करते हैं उस तरह का दबंग था रौशन ने फौर अन्हा कर दी उसने कहा बिलकुल हो जाएगा ये कौन सी बड़ी बात है मैं करा दूँगा लेकिन इसमें बहुत से लोगों को और बुलवाना है उनको उनसे काम कराना है लिहाज़ा इसमें पैसे की जरूरत पड़ेगी पैसा उसने कम बताया क्रिशना ने पांच लाक रुपए देने की बात कह दी बात फिर ये हुई प्रिशना ने कहा कि हम कैसे मालने कि तुम पैसा लेने के बाद भी मेरा काम करीद होगे उन्होंने कहा हम कॉंट्रेक्ट बनाएंगे कागस पर स्टैम पेपर पर कॉंट्रेक्ट तुम लोग सब जिनको लाने को कह रहे हो जो सब लोग आ जाएं सबसे बात हो जाएं सब लोग साइन करोगे मैं पांच लाख रुपए पोस्ट डेटेड चेक से तुम को दूँगी दो काम होने कि पहले तुम निकाल लो तुम कह रहे हो कि इनको बुलाना है उनको बुलाना है गाड़ी लेनी है गाड़ी खरीदनी है किरायक लेनी है जो कुछ भी करना है ये तुम पहले दो चेक पोस्ट डेटेड चेक कैश कराके उनसे कर लो लेकिन तीसरा पोस्ट डेटेड चेक की तारीख आने से पहले मेरा काम हो जाए वरना बाकी के तीनों पोस्डेटिड चेक्स को मैं स्टॉप पेमेंट करा दूँगी बात तैं हो गई तीन और लोगों को लेकर रोशन आ गया कृष्णा ने अपने ही एक मित्र से एक डॉकुमेंट स्टाम पेपर पर एक डॉकुमेंट तैयार किया बाकाइदा उसमें उसका रीजन लिखा कि ऐसे ऐसे मेरे एक्स बॉइफ्रेंड मनोज को रास्ते से हटाना है उसके लिए तैं की गई राशी इन इन चेक के माध्यम से मैं दूँगी सब ने इस पर साइन किया आपने कभी नहीं सुना होगा documented contract for murder हत्या के लिए हलफ नामा हत्या के लिए स्ट्याम पेपर सब चीजें लिखा पढ़ी में लिखा पढ़ी की हत्या बैरहाल वो contract paper तैयार हुआ खरीदने के बजाए पैसा बचाने के चक्रमचा वो भी हुआ लालच में इतनी बड़ी रकम की लालच में सब लोगों में contract sign कर दिया बात तीन लाग की हुई थी पृष्णा ने अपनी तरफ से पांस लाग उपय कर दिया तो नई गाड़ी इन लोगों ने नहीं खड़ी दी किराय पर एक shift desire ले आए दो चेक का पैसा बिड़ा कर लिया और फिर 18 जून को चूंकि रोषन भी मनोज को जानता था किसी बहाने से एक पार्टी देने के लिए रोषन को अपने साथ उसी swift desire में ले गया और चंपारण के ब्रिंदावन चंपारण जिलिम में ब्रिंदावन इलाका है वहां उसे एक अच्छी जगह पर ले गया है जहां पहले से दो अपराधी मौजूद थे वहां सबने छप कर शराब पी शराब पीने के बाद खाना खाया खाना खाने के बाद सिर्फ डिजायर पर वो तीन लोग रोषन दोस के साथ ही और मनोज सिर्फ डिजायर पर बैठ गये बीच में मनोज को बिठाया गया एक तरफ कृष्णा और दूसरी तरफ दूसरा उसका एक साथ ही जब वो थोड़ा थोड़ा नशे में होने लगा तो पहले के प्लान के मताबिक उसे नशे का इंजेक्शन नीद का इंजेक्शन देना था चुकि रोशन कंपाउंडर था उसे हर हरकत का हर चीज का पता था सारी प्रिपरेशन उसने पहले से कर रखी थी लहाजा जब वो थोड़ा अचेत होने लगा तो उसे एक नशे का इंजेक्शन दे दिया ताकि किसी भी दशा में उसे किसी तरह का होश ना आए उसके बाद दोनों ने मिलके उसका गला तबा दिया पिछली वाली सीट पर ही और उसको मुकों से इतना मारा कि उसके जबले के हडियां तोड़ दी हाथ और पैर की हडियां भी उस पर पैर रखकर अलती तरह मूलने से वो रख़डियां भी तोट गही फिर उसे लाकर सरहिया थाना छेत्र के ही स्टेट हाईवे पर फेंक दिया रात में कोई दो बजे ये लाश फेंकी गई और सुबह साथ बजे लाश का लोगों को पता लग गया पुलिस ने इनके घर की कलाशीली घटना में उप्योग की गई स्विफ्ट कार बरामद हो गई पूस्ताच हो गई और इनके घर से तीनों के साइन किये हुए कॉन्ट्रेक्ट पेपर बरामद हो गई जिस पर इस बात का मुआइदा जो लिखा गया था कि कैसे कैसे इसकी हत्या करनी है इनके पास से पंजाब नेशनल बैंक के पांच चेक भी पोस्डेटेट चेक भी बरामद हो गई दो इन में कैस कराये जा चुके थे और बाकी तीन ब्लैंक क्या उसम टूटल उसमें बरा हुआ था आगे की डेट्स के थे और पंजाब नेशनल बैंक के ही दो और ब्लैंक चेक्स भी वही पर बरामद हो गए कृष्णा भारती की गिरफ्तारी बहुत लंबे समय तक नहीं हो पाई थी वो जहां उसकी शादी हुई थी ससुलाल में जो दूसरे राज्य में थी वहां से उन लोगों ने उसे कहीं इधर उथर कर दिया था और लास्ट में भी हाल में उस दिन पहले ही उसकी भी गिरफ्तारी हो चुकी है सभी को गिरफ्तार करके पुलिस ने इन्हें जेल भेज दिया है आज की घटना आज की घटना किसी महिला के प्रतिशोध की पराकाश्था है जब दो साल तक संबंध थे तो महिला के कुछ आपत्ती जनक फोटो और वीडियो वीडियो चैट की स्क्रीन रिकॉर्डिंग के वीडियो और आपस में जब फ्री होकर चैट कर रहे होंगे दोनों तो उसकी स्क्रीन शॉर्ट्स ये मनोज ने लेकर रख लिये थे कृष्णा भारती मनोज की गर्ल प्रेंट थी फिर कृष्णा भारती के घरवालों को पता लगा आनन फानन में उसकी शादी तैंकी गई और तीन चार महीने पहले ही मार्च में उसकी शादी कर दी गई वो दूर अपने ससुराल चली गई कुछ दिन तब तो ठीक रहा लेकिन फिर लड़के ने मनोज ने कृष्णा भारती का पीछा करना शुरू किया लेकिन जब वो हाथ नहीं आई तो मनोज ने वो फीटी फोटो और वीडियोस सैंपल के तौर पर उसको भीजने शुरू पर दिये मजबूरी में कृष्णा भारती अपने माईके आई तो मनोज से मिली उससे मिन्नते की कि सारे वीडियोस फोटोस और स्क्रिन शॉर्ट्स डिलीट कर दो मनोज ने कहा कि सब डिलीट ही कर दोंगा तो तुम कभी मेरे बुलाने पर नहीं आओगी काफी अनुने विने के बाद भी मनोज ने ना फोटो वीडियोस डिलीट किये और ना ही ये बात मानी कि हम कभी मिलने का प्रयास नहीं करेंगे कभी कॉल नहीं करेंगे कभी मेसेज नहीं करेंगे उसने साफ मना कर दिया उसने कहा कि हम कॉल भी करेंगे हम मेसेज भी करेंगे और हम मिलने की जिद भी करेंगे मिलने के लिए तुम्हें बुलाने का मुझको सब कुछ सारे तरीके पता है जब वहां से लौट कर गई तो वो गुस्से और प्रतिशोत से भरी कुई थी उसने ससुराल पहुशते ही टेलिफोन से अपने उस मित्र अपने गाउं के पास के उस कमपाउंडर रोशन से संपर किया उसको बुलवाया उससे बात की उसने कहा बिल्कुल हो जायागा यह काम होने में कतई शंचाय नहीं है, मैं करा देंगा पैसा खर्च करना पड़ेगा पूछा कितना उसने कहा तीन लाग बुले में पास लाग रुपे देंगे लेकिन काम की गारंटी होनी चाहिए दूसरा ये कि जब मैं इतना पैसा खर्च करूंगी तो मैं लिखा पढ़ी में इसका कॉन्ट्रैक्ट करूँगी, मुवायदा करूँगी, रुक्का बनवाऊंगी, इस टाइम पेपर पर लिखूँगी इतनी लंबी रकम सुनकर उसने कहा बिल्कु ठीक है, मैं अपने लोगों से बात करनूँ जो इस काम के माहिर है बातचीत हो गई, जो दो लोग वहाँ पर पहले से मौझूद थे ब्रिंदावन में चंपारम जिले के, उनसे भी बात हो गई, पैसे की बात पर पैसे के पेमेंट की बात पर आई, तो हमेशा यह होता, एक साब इतना एडवांस दे दीजिए, इतना काम होने के बात दे दीज लेकिन उस प्रतिशोत से भरी हुई चालाप महिला, कृष्णा भारती ने कहा कि नहीं, ऐसे नहीं होगा, मैं पूरा पांच लाख रुपए पांच पोस्ट डेटेट चेक्स से दूँगी, और जिसका उलेक कांट्रेक्ट में होगा, पहले दो चेक आप टाइम पर कैश करा आपको लोजिस्टिक्स की जहां जहां जरूरत है, वो सब ले लीजे, लेकिन तीसरे चेक की डिव डेट से पहले मेरा काम हो जाए, अगर ऐसा नहीं होता, तो मैं बिना किसी से बाग किये हुए, तीनों का स्टॉप पेमेंट लगा दूँगी, बात तैं हो गई, सारे पोस कांट्रेक्ट हो थे, उनमें से एक मिला है, जो मैं कम्यूनिटी में डाल रहा हूँ, आप भी देखिएगा, इतनी लंबी रकम की लालच में सब लोग आ गए, और सब ने उस कांट्रेक्ट पे साइन कर दिये, एक शर्त और रखी उसने, उसने कहा देखो मारने के बाद गड़े में दबा दिया, ये मैं सुनने को तयार नहीं हूँ, मारने के बाद बॉडी उसके स्कूल के आसपास ही फेंकी जाए, ताकि गाउवाले उसे पहचान सकें, और मैं भी मुतमेन हो जाऊं कि तुमने सही आदमी के साथ ये काम किया है, मेरे साथ इसी तरह का दोखा क करने की आवश्यक्ता नहीं है, जब मैं इतना कर सकती हूँ, तो मुझे और भी तरीके पता हैं, इस बात पर, इस शर्त पर रोशन और उसके साथ ही सहमत नहीं थी, उनका ये कहना था कि साथ हम बिलकुल मार देंगे, हम फोटो आपको भेज़ देंगे, कि हाँ हमने मार दि और अगर बाड़ी वहाँ पर मिली, तो पुलिस हाथ पर मारेगी, और ज़रूरी नहीं कि वो हम तक न पहुंच पाए, पहुंच भी सकती है उन लोगों ने किया भी यही, दो पोस्ट डेटेड चेक कैश करा लिये, और तीसरे की डेट के पहले सिर्फ डिजायर ली, उसके बाद फिर मनोज को रोशन ने बुलवाया, फिर चमपारन के ब्रिंदावन ले गए, खुब शराब पिलाई, खुब खाना खिलाया, लाचे का इंजेक्शन लगाया, गला घूट कर मार दिया, और फिर उसके स्कूल के पास ही सराइया के स्टेट हाईवे पर उसे फेक लिया, उस समय में लोगों ने कहा कि वहाँ फेकना ठीक नहीं है, और कहीं हम लोग पकड़े में जाएं, फेकते समय ना पकड़े जाएं, पता ना लग जाए, कहीं पर कोई सीसी टीवी कैमरा हम लोगों को रिकॉर्ड न कर ले, दुनिया की इस से बढ़िया ये है, बहुत अच्छी जगह इसको मारा है, रास्ते में बड़े बड़े जंगल हैं, यहीं कहीं इसको खिसका देते हैं, किसी को पता ही नहीं लगेगा अग्यात में दाखिल हो जाएगा, चार-च्छे महीने मुकदमा इसका अग्यात में चलेगा, फिर इसकी फाइनल रिपोर्ट लग जाएगी, लेकिन फिर याद दिलाया रोशन ने, कि अगर तुमने ऐसा किया, तो बाकी के तेन चेक वो स्टॉप पेमेंट कर देगी, उसकी बॉडी को स्टेट हाईवे पर फेंक दिया, मैंने अपने इतने लंबे केरियर में शपत पत्र पर या कॉंट्रेक्ट पर साइन करके किया गया अपराद पहली बार सुना है, देखा तो इतने लंबे केरियर में कभी नहीं है, कि बाकाइदे एक डॉकुमेंटेड मर् करने वाला भी और कराने वाला भी उसने प्रापर कॉंट्रेक्ट साइन किया हो, और पोस्डेटिट चेक से हत्या जैसे अपराद का पैसा अपरादि हो तक पहुचाने की बात भी मेरे संग्यान में पहली बार आई है, क्योंकि अपरादी कितना भी बड़ा अपरादी हो, आपने देखा होगा बड़े से बड़े अपरादियों ने बड़ी बड़ी हत्याएं की हैं। लेकिन पुलिस को सबूत जुटाने में पसी ने छूप जाते हैं। अकेले में बात की जाती है अकेले में पैसे दिये जाते हैं यकीम किया जाता है पैसे जिसको दिये गए है वो जानता है कि काम नहीं करूंगा तो फ़ला मुझको मरवा देगा लेकिन किसी तीसरे का इंटर फरेंस किसी को कोई भी पसंद नहीं करता कि हमारे इस योजना के बारे में किसी और को पता लगे लेकिन यहां तो ऐलानिया हत्या की गी बाकाइदे ऐलान करके स्टाम पेपर पर रुके पर हत्या हुई ऐसा मैंने पहली बार की ये ऐसा भी हो सकता है हत्या हो गई शपत्पत्र पर हत्या की गई इस टाइम पेपर पर की गई बाकाइदे रुप का बना कर की गई पुलिस को सुबूत के लिए दर दर ठोकरें नहीं खानी पड़ें पुलिस पर ऐसा हिसान किया इन लोगों ने कि बस पूछे मत क्या साबित करने के लिए रह जाएगा जब साइंड कॉन्ट्रेक्ट पेपर पुलिस ने बरामत कर लिया कि इतना पैसा देंगे इस इस पोस्डेटिट चेक से देंगे इतना घटना से पहले देंगे इतना घटना के बाद देंगे नहीं करोगे टाइम पर स्टॉप पेमिंट कर देंगे सब कुछ लिखा पढ़ी हो मतलब विवेशना पुलिस को जिसको वो कहते हैं कि बिलकुल थाली में रख के ये सबूत ऐसा दे दिया कि अगर छोटी छोटी कडियों को जोड़ कर ठोक के चार्शीट लगाई जाएगी तो इन्हें सजा मिलेगी सब के सब को सजा मिलेगी और ये सजा टॉप कोड तक भी कहीं कटेगी नहीं इतने सॉलिड डॉकुमेंटरी इविडेंस होंगे पर यहाँ ध्यान देने की बात ये भी है कि अंतरंगता कितनी भी हो पर ये वीडियो चैट, फोटो, वीडियो ये सब शेयर करके न्यूट वीडियो चैट ये सब करके महिलाएं या लड़कियां क्यों अपनी इज़त का फालूदा बनाती हैं मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ ये कम से कम 25 वी ऐसी इघटना है जिसमें वो ब्लैक मेल हुई है या मारी गई है कोई इतनी जल्दी कैसे सामने वाले पर यकीन करने लगता है कि कपड़े उतारने में जिज़त नहीं होगी मत कर ये ऐसा कभी मत कर ये ऐसा कोई कितना भी नजदीक हो चाहे वो आपके नजदीक हो चाहे आप उसके नजदीक हो किसके मन में क्या है कौन सा खोट है आप कभी उसकी फेस वैल्यू से रीड नहीं कर सकती है ये सब कभी अलाव न करें वरना कभ धोखा हो जाएगा आप जान भी नहीं पाएंगे आशा है आप मेरी इस बात से सर्मत होंगे आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद